Hello everybody, welcome to Ashish Singh Lectures. I am Madiha Khan, your friend who is here to help you with your English language. तो भाई अब देखो आज जो है लेक्चर नंबर फाइव है हमारा, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बोला था कि हम जो भी हमने स्टार्टिंग से पढ़ा है उसको रिवाइज करते हुए चलेंगे। तो आज वो बिल्कुल स्टार्टिंग में चलते हैं जहाँ से हमने बिगिन किया था। तो हमारी बिगनिंग ऐसे हुई थी कि भाई मैंने तुम्हें जो है बताया था कि हम English को जो है सब्जेक्ट की तरह नहीं पढ़ने वाले हैं NDA में, हम English को एज अ लैंग्वेज ही पढ़ेंगे, भाषा के रूप में ही हम उसे पढ़ेंगे। और भाषा के रूप में पढ़ने के लिए तुम्हें ट्रांसलेशन आना चाहिए, करेक्ट। लेकिन ट्रांसलेशन हमने पहले कैसे किया, English to Hindi, क्योंकि English जो है हमें समझ आ जाती है, लेकिन जब हमारी बोलने की बारी आती है तो हमारी बोलती बंद हो जाती है, है ना। तो इसलिए जो हमारी चीज़ पहले से अच्छी है हम उसको स्ट्रेंथन करेंगे, हमने उसे स्ट्रेंथन किया, ठीक है। अभी मैं सिर्फ present टेंस की बात कर रही हूँ, सिंपल present टेंस की बात कर रही हूँ। अभी हमारे पास बहुत सारे टेंसेस हैं, है ना, ऑलमोस्ट बारह टेंसेस हैं, क्लियर। बारह टेंसेस हैं हमारे पास, जिसमें से मतलब ऐसे तो तुम बोलोगे कि भाई हाँ मैम तीन टेंसेस होते हैं, past present future, लेकिन इनके भी चार चार पाँच पाँच पार्ट्स हैं। हम सबको करते हुए चलेंगे ताकि हमारा टेंस भी क्लियर होता चला जाए। और I hope अभी तुम्हारा टेंस देखो क्लियर हो गया होगा, सिंपल present टेंस वाला काफ़ी हद तक क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से काम करता है सिंपल present टेंस, है ना। फिर इसके बाद जब नेक्स्ट आएगा वो वाला देखेंगे, फिर अगला देखेंगे, तो इसी तरीके से हम जो है स्टार्टिंग ऐसे चलाएंगे। फिर जब तुम्हारी एक हैबिट हो जाएगी English समझने की, टेंसेस तुम्हें क्लियर हो जाएंगे, तब हम क्या करेंगे, जो स्पॉटिंग दी एरर वगैरह है, ये वाली चीज़ें या फिर ये चीज़ें करेंगे। अब ट्रांसलेशन सिर्फ ट्रांसलेशन नहीं कराने वाली हूँ मैं, तुम्हें इसमें एक्सरसाइजेस भी कराऊंगी, जैसे फिल इन द ब्लैंक्स वाली होगी, ताकि तुम्हें पता चले कि जब वो जैसे आता है ओमिट वाले वर्ड्स आ जाते हैं, सेंटेंस आ जाते हैं जिसमें भाई फिल इन द ब्लैंक्स होते हैं, तब क्या करना होता है, वो चीज़ें भी तुम्हें समझ समझाती हुई चलूँगी साथ में। तो मेरा जो है पर्पज़ यहाँ है कि मैं तुम्हें बिल्कुल क्लियर करती चलूँगी हर चीज़, है ना। तो स्टार्टिंग की बात करी हमने, स्टार्टिंग में जो है हमने क्या किया, हमने काफ़ी सारे जो हैं English to Hindi कन्वर्ट किए, सेंटेंस को ट्रांसलेट किए। उसके बाद हमने कल क्या किया, कल की क्लास में हमने भाई जो है अफर्मेटिव सेंटेंसेस जो थे, जो पॉजिटिव सेंटेंसेस होते हैं, उन्हें किस तरीके से चेंज किया जाता है वर्ब की फर्स्ट और फिफ्थ फॉर्म याद रख के, वो किया। फिर मैंने तुम्हें बोला था कि हम जो है अब नेगेटिव सेंटेंसेस को उठाएंगे ताकि तुम्हें डू और डज यूज़ करना है। तो आज की क्लास में हम वही करने वाले हैं। आज की क्लास में हम नेगेटिव सेंटेंस ही उठाएंगे, नेगेटिव सेंटेंसेस और नेगेटिव इंट्रोगेटिव भी उठाएंगे थोड़े से, ताकि तुम्हें जो एक चीज़ है वो क्लियर हो जाए यहाँ पर। तो आज आओ स्टार्ट करते हैं। नेगेटिव वाली चीज़ें पता है, नेगेटिव जिसमें ना बोल दिया जाए, है ना, कभी नहीं, नहीं करना, ये वाली चीज़। तो तुम्हें डू और डज का मैं पहले बता चुकी हूँ, मैं तुम्हें अब फिर से हम रिवाइज करेंगे एक बार, हमने स्टार्टिंग में क्या पढ़ा, फिर हम स्टार्ट करेंगे।
ठीक है। अब वापस स्ट्रक्चर ऑफ टेंस, अभी हम सिंपल present में, अब देखो यहाँ पे present टेंस के कितने सारे हैं, simple present, present continuous, present perfect, फिर present perfect continuous. तो ऐसे करके जब हमारा ये क्लियर हो जाएगा फिर हम इन तीनों का काम करेंगे। वैसे ही जब हम past में आएंगे तो simple past, past continuous, past perfect, है ना, ये सारी चीज़ें आएंगी। और ऐसे ही सिंपल future में भी आएगा। और सिंपल future में देखो गोइंग टू future टेंस भी है एक, है ना, और है तो काफ़ी सारे टेंसेस जो हमें कवर करने हैं, बट हम स्लो चलेंगे, स्टडी चलेंगे, because slow and steady always wins the race, है ना। तो हमने क्या करना है, काफ़ी स्लो चलना है यहाँ पर ताकि तुम्हें चीज़ें क्लियर हो जाए। और जो डाउट है बच्चों, जो भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ लो मुझसे, है ना। और उसके अलावा जो है आप जो है मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हो, इंस्टाग्राम के थ्रू आप डायरेक्टली बात करो मुझसे, मैं हमेशा अवेलेबल हूँ आप लोगों के लिए, हमेशा जवाब देने के लिए रेडी हूँ मैं। तो आप मुझसे पूछा करो, मैं आपको पूरा पूरा उसका Solution दूंगी, ठीक है। जहाँ भी डाउट है जस्ट आस्क मी, ट्राई तो करो, तुम पूछते ही नहीं हो, है ना। काफ़ी बच्चे हैं जो पूछते हैं मुझसे, और उनसे, और वो बच्चे जो है ना जो पढ़ रहे हैं, जिन्हें पता है मैं उन्हें जवाब देती हूँ, उन्हें बहुत अच्छे से पता है कि मैं उन्हें पूरा समझाती हूँ, कुछ भी होता है तो कभी भी बस ऐसे ही नहीं छोड़ देती, उन्हें पूरा लिख कर समझाती हूँ। भले से मुझे अपनी कॉपी में बैठ के लिखना पड़े, फिर उन्हें फ़ोटोज़ भेजनी पड़े, मैं वो भी करती हूँ, ठीक है। तो तुम्हें जो है ये है कि भाई तुम पूछो, तुम्हारा काम है। देखो बच्चों, तुम पढ़ रहे हो, तुम सब कर रहे हो, तो तुम्हारा काम है, तुम सौ बार मुझसे पूछोगे ना, मैं सौ बार जवाब दूंगी, इरिटेट नहीं होंगी। क्लियर? जितनी बार पूछोगे, जितने डाउट्स हैं सब पूछ डालो मुझसे, ताकि तुम्हें कोई डाउट ना बचे एंड में। क्लियर? ठीक है। आप देखो यहाँ पर तुम्हें मैं अभी सिर्फ हम सिंपल present टेंस की बात करें तो सिंपल present टेंस हमारा एक दो लेक्चर में ख़त्म हो जाएगा, है ना। उसके बाद हम नेक्स्ट वाला टेंस उठाएंगे, है ना। नेक्स्ट वाला टेंस कौन सा उठाएंगे? Present continuous. अब सिंपल present टेंस का एक स्ट्रक्चर था सिंपल सा। सबसे पहले हमारा सब्जेक्ट आता है, फिर वर्ब की फर्स्ट या फिफ्थ फॉर्म आती है, और फिर ऑब्जेक्ट या जो भी सेंटेंस है वो आता है। ऐसा एक सिंपल सा सेंटेंस का स्ट्रक्चर है सिंपल present टेंस में, है ना। अब मैं तुम्हें वो भी बता चुकी हूँ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और फिफ्थ फॉर्म कब आती है। जब आप आई वी यू दे वाला सब्जेक्ट लिखते हो तब आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रहती है, जब आप ही शी लिखते हो तो आपकी वर्ब की फॉर्म चेंज होकर फिफ्थ हो जाती है। अगर यहाँ पे किसी का नाम आ जाए, है ना, तो भी आपकी फॉर्म कौन सी हो जाती है? फिफ्थ हो जाती है, ठीक है। ये तो अफर्मेटिव हो गए। अब नेगेटिव में आ जाओ। अब नेगेटिव में क्या होता है, वर्ब में कुछ चेंज नहीं होता, वर्ब फर्स्ट फॉर्म ही रहता है, है ना। वर्ब जो है आपका वो फर्स्ट फॉर्म ही रहता है। चेंज क्या आता है, बस ऑक्सिलरी वर्ब्स यूज होने लग जाते हैं। ऑक्सिलरी वर्ब्स में भी क्या होता है, जहाँ पे आई वी यू दे आता है वहाँ पर हम डू यूज करते हैं, और जहाँ पर ही शी या किसी का नाम आ जाता है वहां पर हम डज यूज करते हैं, बस इतना फर्क आ जाता है और साथ में नॉट जुड़ जाता है, नॉट का मतलब नहीं, है ना। बाकी वर्ब की फॉर्म चेंज नहीं होती और आपका ऑब्जेक्ट या जो भी पूरा सेंटेंस है बचा हुआ वो आ जाता है। वैसे अगर इंट्रोगेटिव की बात करूँ तो ये डू और डज बस आपका आगे शिफ्ट हो जाता है और एंड में आपके क्वेश्चन मार्क आ जाता है, है ना। तो ये क्लियर हो गया, रिवीजन यहाँ पर हो गया हमारा दोबारा। अब आ जाओ नेगेटिव सेंटेंसेस स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वापस से तुम्हें ट्रिक बता देती हूँ मैं। सबसे पहले सब्जेक्ट ढूंढोगे कि भाई कौन या क्या है, है ना, वो सब्जेक्ट लिखोगे, फिर क्या कर रहा है वो वर्ब डालोगे, ठीक है। अब याद रखना नेगेटिव है तो डू और डज भी ऐड करना पड़ेगा, है ना, डू और डज भी ऐड होगा साथ में। फिर उसके बाद जो भी सेंटेंस है तुम्हारा वो रिवर्स ऑर्डर में जाता है, ये तुम्हें अच्छे से पता है, मैं तुम्हें समझा चुकी हूँ ऑलरेडी रिवर्स ऑर्डर का मतलब क्या होता है, है ना, किस तरीके से करना है। कभी कभी ये ट्रिक यूज़ नहीं आती, तब आपको आपका दिमाग यूज़ करना है, आपको आपके सेंस यूज़ करने हैं, ठीक है। लैंग्वेज जो है वो यही है। लैंग्वेज का मतलब क्या है, देखो सब्जेक्ट की तरह पढ़ोगे तो तो रटिफिकेशन ही है, है ना, लेकिन एक लैंग्वेज है तो लैंग्वेज में तो समझना पड़ेगा, खुद का दिमाग चलाना ही पड़ता है हमें। जैसे कि हमने जब हिंदी वाले सेंटेंसेस किए, तुम्हें कितना आसान था, तुम्हें पता था कि हाँ भाई यार इसका सेंस नहीं बन रहा है ना। मुझे एक बात बताओ, सेंटेंस की डेफिनेशन क्या है? Group of words which makes a complete sense, है ना। तो वो सेंस वाली चीज कहाँ से आएगी? क्या सेंस सीखना पड़ता है? नहीं, सेंस आपके माइंड में है, आप अपने माइंड से देखते हो कि नहीं यार इसका सेंस नहीं बन रहा, थोड़ा सा जो है आगे पीछे करना पड़ेगा सेंटेंस को, वर्ड्स को आगे पीछे करना पड़ेगा, फिर आपको खुद पता चलता है हाँ यार अब ये बोलने में ठीक लग रहा है, हाँ अब इसका सही निकल के आ रहा है मतलब। तो वो इसीलिए बोला जाता है विच मेक्स, क्योंकि ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो बहुत हैं, बट अगर वो कोई सेंस ही नहीं बना रहे हैं तो वो सेंटेंस नहीं है, है ना। तुम्हें इतने टाइम से तुमने डेफिनेशन पढ़ी, उसमें हमेशा तुम्हें लिखना पड़ता है which makes a complete sense, तो वो सेंस यही है, ठीक है। सेंस हमें लगाना पड़ता है, आप कितने ट्रिक्स यूज कर लोगे, ठीक है। इन जो English है ना वो बहुत वास्ट लैंग्वेज है, बहुत वोकेबलरी रिच है English में, है ना। तो आप कितना रट लोगे, कितना आप ट्रिक्स यूज कर लोगे, आपको सेंस अपना लगाना ही पड़ता है। जैसे हिंदी में आपको पता चल जाता है कि हाँ भाई ये गलत है, आप खुद अपना सेंस लगाते हो। वैसे ही जब आप धीरे धीरे English में करोगे ना, आप पढ़ना शुरू करोगे, रीड करना शुरू करोगे, यहाँ पे आपका ये सेंस भी लगने लग जाएगा, आपको खुद दिखेगा कि हाँ भाई मुझे अब समझ आ रहा है, है ना। तो ये ट्रिक है, लेकिन ये ट्रिक कभी कभी काम नहीं करती, हमें जो है अपना सेंस यूज करना पड़ता है। समझ आ गया? चलें स्टार्ट करते हैं, है ना। आप देखो फर्स्ट वाला क्या कह रहा है, मैरी किसी भी सोमवार को बाजार नहीं जाती। मैरी किसी भी सोमवार को बाजार नहीं जाती। अब सबसे पहले हमें इसमें सब्जेक्ट ढूंढना है, तो भाई कौन नहीं जाती, कौन बाजार नहीं जाती किसी भी सोमवार को, कौन नहीं जाती? मैरी नहीं जाती। तो तुम्हारा सब्जेक्ट कौन हुआ? मैरी, है ना। तो पहले तुमने क्या लिखा यहाँ पर, मैरी, ठीक है, किसी भी सोमवार को बाजार नहीं जाती। क्रिया क्या हो रही है यहाँ पर? नहीं जाती, नहीं जाती, ठीक है। अब नहीं जाती, जाने वाली चीज को क्या लिखते हैं हम? गो, है ना। जाने वाली चीज के लिए हम क्या लिखते हैं? गो, क्योंकि हम present टेंस की बात कर रहे हैं। अब उसके बाद जब मैंने तुम्हें बताया था ही, शी या किसी का नाम आ जाता है, जब भी, जब भी ही, शी या किसी का नाम आता है तब आप क्या यूज करते हो? डज नॉट, है ना। नेगेटिव सेंटेंस में जब भी ही, शी या किसी का नाम आ जाता है तो हम डज यूज करते हैं, और नेगेटिव है तो नॉट, तो मैरी डज नॉट, है ना। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा अब आगे तुम्हारा? डज नॉट, क्योंकि सेंटेंस तुम्हारा नेगेटिव है। अब क्या था? नहीं जाती, है ना। नहीं जाती का मतलब क्या हो गया? गो, ठीक है। नहीं जाती के लिए क्या लिखा? गो, जाती के लिए, ठीक है। और नहीं जाती नॉट गो, है ना, क्योंकि वर्ब की फॉर्म फर्स्ट ही रहेगी तो फर्स्ट फॉर्म गो ही होती है। क्लियर? अब क्या है, अब तुम सेंटेंस जरा अपना उल्टा देखो, को बाजार किसी भी सोमवार, तो डज नॉट गो, है ना, डज नॉट गो किधर? डज नॉट गो कहाँ? को बाजार, टू द मार्केट, कब? किसी भी सोमवार, तो ऑन एनी सोमवार, मंडे। सेंटेंस क्या बना तुम्हारा? Mary does not go to the market on any Monday. Mary जो है कभी भी या किसी भी सोमवार को बाजार नहीं जाती। तो तुम्हारा यहाँ सेंस लग गया, लग गया, समझ आ गया, है ना। क्या किया हमने? सब्जेक्ट ढूंढा। सब्जेक्ट भाई कौन नहीं जाती? मैरी नहीं जाती, मैरी सब्जेक्ट हो गया। अब मैंने तुम्हें बताया था जब भी हम सिंपल present टेंस में ने-, नेगेटिव सेंटेंसेस की बात करते हैं तो अगर ही, शी या किसी का नाम आता है तो डज यूज करते हैं। यहाँ पर नाम आ रहा है डज, और नहीं जाती तो नॉट, नहीं जाती तो गो, डज नॉट गो। कहाँ? बाजार, टू द मार्केट, कब? ऑन मंडे। बस इस तरीके से तुम्हें जो है सेंटेंस ट्रांसलेट करना पड़ता है। इतना समझ आ गया? क्लियर है यहाँ? नेक्स्ट करूँ सेंटेंस, है ना। अब नेक्स्ट सेंटेंस क्या बोल रहा है तुम्हारा? छात्र पुस्तकों का अध्ययन करने में बहुमूल्य समय व्यतीत नहीं करते हैं। कौन नहीं करते हैं? छात्र, ठीक है। कौन नहीं करते हैं? छात्र नहीं करते हैं।
ठीक है, कौन नहीं करते हैं? छात्र। तो छात्र क्या हुए तुम्हारे? छात्र किन्हें बोलते हैं हम? स्टूडेंट्स, है ना। तो क्या रहा तुम्हारा यहाँ पर? द स्टूडेंट्स। सेंटेंस क्या हुआ तुम्हारा? दी स्टूडेंट्स, है ना। अब स्टूडेंट्स क्या नहीं करते? अध्ययन करने में समय व्यतीत नहीं करते। तो व्यतीत नहीं करते, तुम्हारा यहाँ पे क्रिया क्या हो रही है? व्यतीत नहीं करते। व्यतीत मतलब स्पेंड नहीं करते, है ना। तो द स्टूडेंट्स, और आप देखो वापस यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं, तो तुमने क्या लगाया? डज नॉट, व्यतीत करना, स्पेंड करना, ठीक है। फर्स्ट फॉर्म ही लगेगी वर्ब की, स्पेंड, ठीक है। अब, अब सेंटेंस रिवर्स करो यहाँ पर, क्या, कौन सा समय? बहुमूल्य समय, है ना। बहुमूल्य समय, बहुमूल्य मतलब वैल्यूएबल, समय, टाइम, है ना। आप देखो हम रिवर्स में चल रहे हैं, पहले हमने क्या लिखा? सब्जेक्ट, फिर वर्ब, अब रिवर्स में चल रहे हैं, बहुमूल्य समय, है ना। तो वैल्यूएबल टाइम किसमें? पुस्तकों का अध्ययन करने में, पुस्तकों का अध्ययन करने में, मतलब स्टडिंग बुक्स, ठीक है, पुस्तकों तो बुक्स। नेक्स्ट देखो, मैं विशेष रूप से यात्री की सराहना नहीं करता। कौन नहीं करता? मैं। मैं क्या लिखते हैं हम? आई। अब सराहना नहीं करता, नहीं करता, आई वी यू दे के साथ क्या आता है? डू, डज नहीं आता, डू, तो डू नॉट, ठीक है। क्या नहीं करता? सराहना नहीं करता। सराहना करना, प्रशंसा करना, इसको हम क्या बोलेंगे? अप्रिशिएट, है ना। और विशेष रूप से, तो विशेष मतलब पर्टिकुलरली, स्पेशली, है ना। तो particularly, I do not particularly चलो इसको ऐसे करते हैं, रुको। जैसे हम यूजुअली पहले लगाते हैं ना, वैसे विशेष रूप को भी पहले ले लेते हैं, ठीक है। आई पर्टिकुलरली सराहना नहीं करता, तो डू नॉट सराहना अप्रिशिएट, ठीक है। I particularly do not appreciate किनकी? यात्रा की। तो यात्री कौन होते हैं? ट्रैवलर्स, ट्रैवलर, एक ही की बात हो रही है, ट्रैवलर। आई पर्टिकुलरली, मैं विशेष रूप से सराहना नहीं करता, डू नॉट अप्रिशिएट किनको? यात्री की, तो traveller. I particularly do not appreciate traveller, ठीक है। नेक्स्ट देखो, वह एक साथ अध्ययन नहीं करते। वह लिखा है, वह नहीं लिखा, तो दे, और दे के साथ क्या आता है? डू, है ना। दे के साथ क्या आता है? डू। दे डू नॉट, क्या नहीं करते? एक साथ अध्ययन, है ना, एक साथ अध्ययन, तो दे डू नॉट. अब अध्ययन क्या हो गया तुम्हारा? स्टडी, एक साथ, टुगेदर, ठीक है। वह सब्जेक्ट है, ठीक है, नहीं करते, डू नॉट क्या? अध्ययन, स्टडी, एक साथ, together, they do not study together, ठीक है। देखो एक बार फिर आगे चलेंगे, चलें आगे, चलो नेक्स्ट देखो, अमित टीवी नहीं देखता। कौन टीवी नहीं देखता? अमित। सब्जेक्ट लिखोगे सबसे पहले। अब जब भी नाम आता है तो हम क्या लगाते हैं? डज, तो डज नॉट क्या देखता, तो वॉच, क्या चीज? टीवी, टीवी या टेलीविजन जो लिखना है। Amit does not watch TV, है ना, अमित टीवी नहीं देखता। सिंपल था ये तो बहुत। उन्हें मिठाई पसंद नहीं है या होती है। उन्हें, उन्हें, उन्हें कौन हो गए? दे, ठीक है, उन्हें दे।
दे के साथ क्या लगाते हैं हम? Do not. They do not, क्या नहीं है? पसंद, लाइक। क्या चीज? मिठाई। मिठाई को क्या बोलते हैं? Sweets. They do not like sweets, उन्हें मिठाई पसंद नहीं है या होती है, ठीक है। वह नियमित रूप से कक्षा में भाग नहीं लेते हैं। वह, दे, ठीक है, वह और नियमित रूप से, तो दे, आप दे है और वो क्या बोलते हैं, डू आ जाएगा, डू नॉट, क्या नहीं करते हैं, भाग नहीं लेते हैं, तो दे डू नॉट अटेंड कक्षा है ना, तो क्लासेस, कब? नियमित रूप से, मतलब रेगुलरली, ठीक है, they do not attend classes regularly. मुझे यह पसंद नहीं है। मुझे किसे पसंद नहीं है? मुझे, तो आई, आई के साथ क्या लगता है? डू, तो आई डू नॉट, पसंद मतलब लाइक, ये मतलब इट है ना, या फिर दिस, दोनों में से कुछ भी लिख सकते हो, I do not like it या I do not like this, ठीक है, दोनों लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। दिस है ना, दिस हम कब लिखते हैं? जब चीज हमारे पास ही हो, तो हो सकता है चीज तुम्हारे पास ही हो, है ना, इसलिए तुम बोल रहे हो। कोई चीज अगर दूर होती है तब हम बोलते हैं दैट, है ना, तो यहाँ पे पास में ही है तो यहाँ I do not like it भी लिख सकते हो और I do not like this भी लिख सकते हो। क्लियर, समझ आ गया? देखो फिर आगे चलेंगे नेक्स्ट, ठीक है, चलो। जिमी किराने का सामान खरीदने के लिए बाहर नहीं जाता। कौन नहीं जाता? जिमी। जिमी, और क्योंकि नाम है तो नहीं जाता तो डज नॉट, जाता तो गो, डज नॉट गो, कहाँ नहीं जाता? बाजार, है ना, तो Jimmy does not go to the market, ठीक है, समझ आ गया। Jimmy does not go to the market, फिर क्या है, क्या करने? खरीदने सामान, तो खरीदने को क्या बोलते हैं हम? टू बाय, ठीक है, टू बाय, देखो यहाँ पे दो दो वर्ब यूज हो रहे हैं, ये वाला भी वर्ब है, ये भी वर्ब है, है ना, लेकिन देखो दोनों की फर्स्ट फॉर्म यूज की है हमने। क्लियर हुआ? टू बाय क्या? सामान, किसका सामान? किराने का सामान। तो किराने के सामान को तुम ग्रोसरी बोल सकते हो, है ना। तो हमने क्या लिखना है यहाँ पर? ग्रोसरी, ठीक है, टू बाय ग्रोसरी, ठीक है। Jimmy does not go, Jimmy नहीं जाता, क्या करने? कहाँ? बाजार, है ना, टू द मार्केट, क्या खरीदने के लिए, टू बाय क्या? किराने का सामान, ग्रोसरी, ठीक है। इस तरीके से तुम्हें लिखना है रिवर्स ऑर्डर में। आ गया समझ? नेक्स्ट देखो, वह काम करने के लिए बस का उपयोग नहीं करता। वह और लिखा है करता, तो मतलब क्या हुआ? ही, है ना, तो ही और ही होता है तो हम क्या लगाते हैं? डज, डज नॉट, क्या? उपयोग, तो use, he does not use, ठीक है, ही डज नॉट यूज क्या चीज? बस का, तो दी बस, किसके लिए? काम करने के लिए, तो he does not use the bus for work, he does not use the bus for work, है ना, या टू वर्क, टू वर्क, ठीक है। हम वहां नहीं जाते, हम वहां नहीं जाते, कौन नहीं जाते? हम, तो वी, वी, और जब भी आई वी यू दे आता है तो हम डू लगाते हैं, नहीं जाते, डू नॉट गो, कहाँ? वहां, तो there, T H E R E. पता है ना देयर और देयर का फर्क? जब हम T H E R E there लिखते हैं इसका मतलब होता है वहां, ठीक है, और जब हम T H E I R लिखते हैं तो उनका, है ना, ये डिफरेंस पता है ना देयर और देयर में, है ना। यहाँ पे तुम्हारा यही वाला आएगा, देयर, वाई वाला, वहां वाला, ठीक है। वह कॉफी नहीं पीता, वह कॉफी नहीं पीता, फिर से पीता है तो ही, और ही है तो डज नॉट, क्या पीता तो ड्रिंक, ड्रिंक्स नहीं होगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही रहेगी, है ना। ड्रिंक क्या? कॉफी, He does not drink coffee. Clear होता जा रहा है ना, बहुत इजी लग रहा होगा अब तो। वह कार नहीं चलाता, फिर से ही, चलो इसको चलाती करते हैं हम, ठीक है, चलाती तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, शी, और वापस ही शी या नाम आता है तो डज नॉट, क्या चीज, चलाती तो ड्राइव, है ना। हमेशा याद रखना जब भी कार की बात आएगी तो ड्राइव, और जब भी बाइक की बात आती है तो हम लिखते हैं राइड, ठीक है। यहाँ लिखती हूँ मैं, जैसे ये वाला है, अगर हमने लिखा है कार चलाना, है ना, कार चलाता, तो तुम लिखोगे ड्राइव, है ना। अगर मैंने यहाँ लिखा होता बाइक, बाइक चलाता, तब तुम यहाँ लिखते राइड। डिफरेंस पता चल रहा है ना? कभी भी ध्यान रखना, जब गाड़ी की बात आती है तो ड्राइव लिखते हैं, बाइक की बात आती है तो राइड लिखते हैं, है ना। ड्राइविंग, राइडिंग ऐसे होता है। समझ आ गया? ये क्लियर हो गया यहाँ पर, ठीक है। मैंने तुम्हें एक अलग से नई चीज़ भी बता दी है यहाँ पर, ताकि तुम्हें ध्यान रहे कि भाई अगर बाइक की बात नहीं हो रही है तो ड्राइव, कार की बात हो रही है तो ड्राइव, और अगर बाइक की हो रही होती है तो हम राइड लिखते हैं, है ना। अब शी डज नॉट ड्राइव क्या car, she does not drive the car. आ रहा है समझ? अब तो इजी लग रहा होगा, है ना, काफी इजी होता जा रहा है अब तो। चलो फिर नेक्स्ट चलते हैं जल्दी से। मैं फुटबॉल नहीं खेलता, कौन नहीं खेलता? मैं नहीं खेलता, तो आई, आई के साथ क्या लगाते हैं? डू, आई डू नॉट, क्या खेलता तो प्ले, वो आपका first form, I do not play क्या? फुटबॉल, सिंपल एज दैट। वह मुझे नहीं जानता, वह ही लड़का है ना, जानता तो ही, और ही के साथ क्या आता है? डज नॉट, जानता तो जानते को क्या लिखते हैं हम? नो, के एन ओ डब्ल्यू वाला नो, है ना। मुझे, he does not know me, मुझे के लिए लिखते हैं हम मी, ठीक है। He does not know me, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है? हम पढ़ते नहीं हैं, हम वी नहीं है, डू नॉट पढ़ते, ठीक है, पढ़ते नहीं है तो रीड, ठीक है। यहाँ पे स्टडी भी हो सकता है, मतलब यहाँ पे देखो दो सेंस में बात हो रही है, है ना। अगर तुम पूरी पढ़ाई रिलेटेड बात कर रहे हो तब तो तुम लिखोगे स्टडी, है ना, लेकिन अगर तुम किसी बुक की बात करोगे, हम वो बुक नहीं पढ़ते, तब तुम लिखोगे रीड, ठीक है। यहाँ पे भी क्लियर कर रही हूँ एक चीज, अगर यहाँ पे पढ़ाई से रिलेटेड बात हो रही होती तो तुम क्या लिखते? स्टडी, है ना। लेकिन अगर यहाँ पर कोई बुक पढ़ने की बात हो रही होती तो तुम क्या लिखते? रीड। इसलिए मैं दोनों लिखवा रही हूँ तुम्हें, है ना? समझ आ गया तुम्हें? क्लियर हो गई ये चीज भी? नेक्स्ट देखो, पेड़ कोई फल नहीं देता। कौन कोई फल नहीं देता? पेड़। तो पेड़ के लिए क्या लिखोगे? The tree. अब द ट्री है तो डज नॉट, क्या नहीं देता? कोई फल। तो द ट्री डज नॉट नहीं देता, गिव कोई, एनी, फल, फ्रूट। आ गया समझ? कितना इजी है। कौन नहीं देता? द ट्री. ट्री है तो डज नॉट, देता, गिव, कोई, एनी, फल, फ्रूट। सिंपल। एक एक बार ट्रांसलेट करके लिखते जाओ, तुम्हारा सेंटेंस तैयार हो जाएगा। क्या आप क्रिकेट खेलते हैं? आप देखो इसमें क्या है, अब हमारे इंट्रोगेटिव सेंटेंस आ रहे हैं, है ना। अब मेरा इंट्रोगेटिव सेंटेंस आया है तो मैंने क्या लिखा यहाँ पर, क्या आप, देखो यू है, यू के लिए बोल रहा है तो यू के लिए क्या आता है? डू, है ना। और क्योंकि इंट्रोगेटिव है तो पहले आएगा, है ना। आई वी यू होता है तो हम डू लिखते हैं, लेकिन इंट्रोगेटिव होता है तो पहले डू आ जाता है, तो डू यू, है ना, खेलते हैं तो प्ले, डू यू प्ले, क्या? क्रिकेट। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही रहेगी इंट्रोगेटिव में भी, और क्वेश्चन मार्क, ठीक है। डू यू प्ले क्रिकेट, क्या आप क्रिकेट खेलते हैं? समझ आया? देख लो एक बार लास्ट वाला, देख लो एक बार अच्छे से, कोई है तो दिक्कत। चलो आगे देखते हैं, इंट्रोगेटिव आ गया ना। क्या वह स्कूल जाता है? वह ही, और ही है तो क्या आएगा? डज, लेकिन पहले आएगा क्योंकि इंट्रोगेटिव है, तो डज ही। जाता है तो गो, कहाँ? स्कूल, टू स्कूल, ठीक है। Does he go to school, क्या वह स्कूल जाता है? और जाती है होता तो does she go to school. Next देखो, क्या मैं कार्टून देखता हूँ? अब ये खुद से ही क्वेश्चन है, जब आई आ जाए मैं के लिए हम क्या लिखते हैं? आई, तो डू, डू यूज होता है, डू आगे आ जाएगा, तो डू आई, आई हमेशा कैपिटल लिखोगे। देखता हूँ, वॉच, क्या चीज? कार्टून, तो डू आई वॉच कार्टून या कार्टून्स, क्वेश्चन मार्क।
समझ आ रहा है ना? बहुत इजी है। क्या वह खाना बनाती हैं? अच्छा इधर थोड़ा सा इसका ये इधर हो गया है ना ट्वेंटी थ्री, ठीक है, अपन यहाँ कर लेंगे, कोई बात नहीं। क्या वह खाना बनाती हैं? क्या वह, ठीक है, लड़की की बात हो रही है तो डज she, डज शी, क्या खाना, तो कुक बनाती है, कुक, क्या खाना तो food. Does she cook food, क्या वे खाना बनाती हैं, तो डज शी कुक फूड। क्या तुम्हें मुझसे प्यार है? क्या तुम्हें मुझसे प्यार है, इसका क्या हो जाएगा, यहाँ लिखती हूँ मैं, क्या तुम्हें मतलब यू, तो क्या आएगा डू, तो डू यू, प्यार लव, मुझसे तो me, do you love me, क्या तुम्हें मुझसे प्यार है, है ना, तो तुम क्या लिखोगे, डू यू लव मी, ठीक है। नेक्स्ट देखो, तुम कहाँ जा रहे हो। अब यहाँ पे देखो तुम कहाँ जा रहे हो, अब तुम बोलोगे यहाँ पे क्या होगा, क्या यहाँ डू लगेगा, डैश लगेगा, नहीं, यहाँ पे तुमसे पूछा जा रहा है कहाँ, है ना, तो यहाँ पे तुम्हारा कैसे बोलोगे तुम, वेयर आर यू। वैसे ये टेंस का है, present टेंस का ही है, लेकिन ये वो है present perfect continuous है, ठीक है। तो इसको तुम एक काम करो, रहने दो अभी, इसको हम बाद में ही करेंगे, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गए, है ना। अब यहाँ तक हो गया हमारा, बस आज के लिए इतना इनफ है, ठीक है। फिर अब यहाँ पे हमने कुछ इंट्रोगेटिव सेंटेंस देखे, सिंपल वाले, नेगेटिव देखे, तुम्हें डू और डज यूज करना मतलब आ गया है, है ना। उसके बाद हम नेक्स्ट और लेक्चर लेंगे, उसमें भी हम जो है इंट्रोगेटिव भी देखेंगे, नेगेटिव भी देखेंगे, ताकि तुम्हें डू और डज और अच्छे से क्लियर हो जाए। और उसमें हम क्या करेंगे, कोई एक्सरसाइज भी ऐड करेंगे ताकि तुम fill in the blanks type वाली एक्सरसाइज भी कर पाओ, ठीक है। तो आज की जो क्लास है वो यहीं ख़त्म होती है, ठीक है। इसको अच्छे से देखना, अच्छे से रिवाइज करना। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye and have a nice day.